एक GD family vlog YouTube channel create किया है, वहाँ पर हम डेली रूटीन डेली लाइफ की वीडियोस अपलोड करते हैं, तो आप उस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। दोस्तों अभी शुरू करें ये खेती बिकेगी तीन लाख रुपए किलो से लेकर चार लाख रुपए प्रति किलो तक। जी हाँ, यदि आप इस फसल को, इस खेती को करते हैं तो आपकी यह फसल तीन से चार लाख रुपए प्रति किलो तक बिकेगी। सोचिए यदि आपकी यही फसल एक क्विंटल भी निकल जाती है तो कितना प्रॉफिट हो जाएगा। आपके लिए सुनने में वाकई में कुछ अजीब सा या अचंभा लग रहा होगा, लेकिन ये बात बिल्कुल सच है। ये फसल वाकई में तीन से चार लाख रुपए प्रति किलो बिक जाती है। यदि वीडियो को लास्ट तक देखोगे तो आप जान पाएंगे कि ये कौन सी फसल है, कैसे करना है और आप पैसा कैसे कमा सकते हैं। यदि आप खेती को बिजनेस के तौर पर ले जाना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, सब कुछ आपको ए टू जेड इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। नमस्कार, स्वागत है आपका smart business plus YouTube channel में और मैं दीपक कुमार हाजिर हूं आपके सामने खेती किसानी की एक और नई इन्फॉर्मेटिव जानकारी लेकर। दोस्तों हमारे पास कई सारे भाइयों के कमेंट्स आते हैं कि केसर की खेती कैसे करें, तो वाकई में ये वीडियो केसर की खेती के ऊपर है और इसी केसर को लाल सोना के नाम से भी जानते हैं। और मार्केट के अंदर केसर की डिमांड अधिक होने की वजह से इसकी रिक्वायरमेंट ज़्यादा आ रही है और इसका भाव भी बहुत ज़्यादा है। मार्केट में सबसे ज़्यादा ऊंचे दामों पर बिकने वाली सिर्फ केसर की फसल है। तो आइए सीखते हैं केसर की फसल या केसर की खेती कैसे करें। तो सबसे पहले तो आपके लिए बता दें कि आपके जो भी सवाल हैं वो इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे, जैसे कि भारत में केसर की खेती कहां कहां होती है, या भारत में या कहीं पर भी केसर की खेती कैसे करें, केसर की खेती के लिए जलवायु और मिट्टी कैसी होना चाहिए। तो फ्रेंड्स बता दें कि भारत में केसर की खेती व्यावसायिक तौर पर मुख्य कश्मीर में मानी जाती है। वैसे तो भारत में केसर पंचानवे प्रतिशत विदेशों से आयात होती है, पर फिर भी भारत में कश्मीर की केसर बहुत ही विश्व प्रसिद्ध है। इसके अलावा भारत में अनेक क्षेत्रों में भी केसर की खेती को अपना रहे हैं, लेकिन जलवायु को विभिन्नता के कारण वहां कम कारगर साबित हो रही है। जम्मू कश्मीर में केसर की खेती का राज मुख्य वरदान है और वहां के कुछ प्राकृतिक चयनित क्षेत्रों में ही केसर की खेती संभव है और जिसे इंग्लिश में saffron farming बोलते हैं। बात करें कि केसर की खेती के लिए जलवायु और मिट्टी कौन सी होती है, तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, और यदि आप अपनी इनकम को बढ़ाना चाहते हैं, अधिक पैसा कमाना चाहते हैं, तो प्ले स्टोर से किसान मेला एप्लीकेशन जरूर इंस्टॉल कीजिए। वहां पर आप खेती किसानी की जानकारी भी सीख पाएंगे, साथ में पैसा भी कमा पाएंगे। किसान मेला एप्लीकेशन का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, तो आप चेक कर सकते हैं। केसर की खेती के लिए जलवायु और मिट्टी की बात करें तो समुद्र तल से मुख्य 1500 से 2500 मीटर की ऊंचाई वाले पथरीली भूमि स्थान, जलवायु ठंडी तथा शुष्क होनी चाहिए। हल्की धूप वाले क्षेत्रों में ज़्यादा विकसित की जाती है केसर की खेती। ज़्यादा बारिश वाले स्थान पर पौधे का विकास कम होता है। ज़्यादा बारिश वाले स्थान में ही प्रभावित करते हैं फूल लगने की क्रिया को।
तो इस प्रकार की खेती के लिए मुख्य दोमट मिट्टी और रतेली चिकनी मिट्टी और बलुई मिट्टी, इसमें पानी का निकासी आसानी से उपयुक्त हो तो वह मिट्टी आराम से केसर की खेती के लिए अच्छी मानी गई है। बात करें केसर की बीज की रोपाई का समय और केसर की बुआई का समय का, तो केसर का बीज लगाने का सही समय जुलाई से अगस्त महीने के बीच में उपयुक्त रहता है। तो अभी भी आप लगा सकते हैं, जुलाई महीने में लगाइए, अगस्त महीने में लगाइए, दो महीने आपके लिए बेस्ट है, बहुत ही अच्छे हैं। इन महीनों में आप सैफरॉन के बल्ब या फिर इसके पौधे लगा सकते हैं। बात करें केसर के बीज की, तो केसर की दो उन्नत किस्में आती है, पहली मोगरा केसर, दूसरी आती है अमेरिकी केसर। अब आप कहेंगे कि इन दोनों किस्मों से हमें कौन सा किस्म लगाना चाहिए जो अच्छा प्रॉफिट और अच्छी दामों में बिक जाए, तो आपके लिए मोगरा केसर लगाना चाहिए जो कि कश्मीरी केसर के नाम से चलता है और इस केसर की स्वदेशी होने की वजह से डिमांड काफ़ी ज़्यादा रहती है और ओरिजिनल ऑर्गेनिक प्योर केसर कश्मीरी केसर ही माना जाता है। बात करें केसर की खेती में सिंचाई की, तो इस प्रकार की खेती में औसत 10 सेंटीमीटर वर्षा की आवश्यकता होती है। एक बार केसर बीज लगाने की या रोपाई के लगभग 15-15 दिन के अंतराल में दो से तीन सिंचाई करें। सिंचाई करते समय मुख्य ध्यान रखें कि कहीं खेत में जलभराव ना हो, विशेष तौर से बारिश के समय यदि जल हो तो निकासी का प्रबंध अवश्य होना चाहिए। बात करें केसर की खेती में देखभाल की ज़रूरत कैसे पड़ती है, तो केसर में अनावश्यक खरपतवार नहीं होने देना है। बुआई के समय खेत में अच्छी तरीके से तैयारी होनी चाहिए। खेत में देख रेख करते रहना चाहिए और खरपतवार हटाते रहना चाहिए। केसर के अच्छे विकास के लिए कम से कम हर दिन छः से आठ घंटे धूप की आवश्यकता होती है। जब केसर के पौधे उगाव यानी जमीन से बाहर निकलने की आवश्यकता में हो तो तीन दिन में सिंचाई करते रहना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा जैविक खाद का यानी गोबर की खाद का उपयोग हो और ज़्यादा धूप बारिश का भी ध्यान रखना चाहिए। मिट्टी जितनी उपजाऊ होगी उत्पादन उतना ही ज़्यादा होगा, इसीलिए बुआई के समय जैविक खादों का प्रयोग करके बढ़ाया जा सकता है। बात करें केसर के फूलों के आने का समय कब है, तो केसर की खेती में अक्सर केसर के फूल मुख्यतः अक्टूबर से शुरू हो जाते हैं, जो अगले लगभग एक से डेढ़ महीने तक आने की प्रक्रिया चलती रहती है। केसर के फूल को मुख्यतः रूप से खिलने के दूसरे दिन ही तोड़ लेना चाहिए, जिससे केसर की गुणवत्ता बनी रहे। बात करें असली केसर और नकली केसर की पहचान कैसे करेंगे आप, तो मार्केट में कई तरह के केसर उपलब्ध हैं, लेकिन आपके लिए केसर की पहचान करना बहुत ही ज़रूरी है। असली केसर हमेशा स्वाद में थोड़ा सा कड़वा होता है। केसर के रेशे के एक छोर सफ़ेद रंग पर ख़त्म होते हैं। असली केसर को खाने पर केसर का रंग पीला हो जाता है और अच्छा केसर सामान्य तौर पर कभी भी पूर्ण रूप से घुलनशील नहीं होता है, जबकि नकली केसर रेशा घुल जाता है।
सामान्य तौर पर अमेरिकी केसर सस्ती तथा कम गुणकारी होती है, इसीलिए इसको अक्सर कश्मीरी केसर के साथ मिलाकर अक्सर बाजारों में बेचा जाता है। अमेरिकी केसर की भाव की बात करें तो पचास हज़ार रुपये किलो से लेकर अस्सी हज़ार रुपये प्रति किलो के भाव में ये बिकती है। जबकि मोगरा केसर यानी कि कश्मीरी केसर की बात करें तो ये दो लाख रुपए से लेकर पाँच लाख रुपए प्रति किलो तक बिक जाती है। नॉर्मल इसका जो भाव चलता है तीन से चार लाख रुपए प्रति किलो के भाव चलता है। अब बात करें केसर से संबंधित कुछ ऐसी खास बातें जिनको जान लेना आपके लिए बहुत ही जरूरी है। बता दें कि केसर की कोई भी एक्सपायरी डेट नहीं होती है, केसर कभी भी खराब नहीं होता है। जिन किसान भाइयों का डाउट है कि भाई यदि हमारी फसल समय पर नहीं बिकी तो क्या ये खराब तो नहीं हो जाएगी, बिल्कुल नहीं होगी। केसर जितना समय पुराना होगा उतना ही लाभकारी और गुणकारी और अच्छी क्वालिटी का होगा और महंगा होगा, क्योंकि जितने दिन पुराना होगा उतना ही महंगा बिकेगा, अच्छा बिक जाएगा। अब आप कहेंगे कि प्रति हेक्टेयर कितना उत्पादन मिल जाएगा, तो भाई देखिए प्रति हेक्टेयर केसर की खेती से लगभग आप चार से छः लाख रुपए के समथिंग कमा सकते हैं एक बार लगाने पर। बात आती है कि इसको बेचेंगे कहाँ, तो देखिए बेचने की बात आती है तो आप इसे जस्ट डायल पर कई सारे ग्राहकों को ढूंढ सकते हैं। फिर वहाँ नहीं मिलते हैं तो आप इंडिया मार्ट की जो वेबसाइट है वहाँ पर ढूंढ सकते हैं। ये दो ऐसी वेबसाइट है जहाँ पर कई सारे खरीदार मिल जाएंगे आपके लिए। बात करें कि यदि आप इसके लिए और कहीं बेचना चाहते हैं तो कहाँ बेचेंगे, तो भारत का कोई भी किसान केसर को यदि खरीदना या बेचना चाहता है तो व्यावसायिक तौर पर भारत की आयुर्वेदिक मंडियों में या आयुर्वेदिक बाजार केसर की मंडी में इसका क्रय विक्रय कर सकता है, या फिर ऐसी बड़ी कंपनियों को सेल कर सकते हैं जो कि इसको खरीद रहे हैं। जैसे कि कई सारी आयुर्वेदिक कंपनियां हैं, पतंजलि हो गई, डाबर हो गई, और भी कई सारी कंपनियां हैं जो कि इसको खरीद सकती है। लेकिन आपको उनसे कांटेक्ट बनाना पड़ेगा कि वह इसको खरीद रही है कि नहीं खरीद रही है और आप इसको उनको सेल कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं और कितने दामों में आप उसको बेच पाएंगे। अन्यथा आप जस्ट डायल या इंडिया मार्ट की वेबसाइट पर सेल कर सकते हैं, बहुत सारे किसान भाई आपको मिल जाएंगे। अब एक और सवाल होगा कि यदि आप केसर की खेती करेंगे तो उसका बीज कहाँ मिलेगा, तो केसर के बल्ब या बीज को खरीदने के लिए कश्मीर के लोकल मार्केट या ऑनलाइन रूप से खरीद सकते हैं। ऑनलाइन खरीदना है तो इंडिया मार्ट या फिर जस्ट डायल से खरीद सकते हैं, वहाँ पर कई सारे व्यापारी आपके लिए मिल जाएंगे। लेकिन एक बात का विशेषकर ध्यान देना है कि इसका बीज जब महंगा आता है तो आपको खुद से आंखों से देख कर ही खरीदना चाहिए, ठीक है। इसकी असली और नकली की पहचान कैसे करनी है वो भी हमने बता दिया है।
तो इस तरीके से किसान भाइयों, आप कम समय में कम ज़मीन से भी लाखों रुपए कमा सकते हैं। और केसर की खेती एक ऐसी खेती है जो कि आपके लिए बिजनेस को लाखों रुपए में ले जाने में काफ़ी हद तक मदद करेगी। और वाकई में यह फसल 3 से 4 लाख रुपए प्रति किलो बिक जाती है, तो ये आपके लिए थोड़ा ध्यान देना होगा। अब ज़रूरी नहीं कि आपने हमारी वीडियो देख ली तो एकदम लालच में आ गए, भाई करना ही है करना ही है, तो लेकिन करने से पहले आप इसकी और जानकारी रिसर्च कीजिए। यदि आप डिटेल में एक एक जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं कि इसको लगाएंगे कैसे, अच्छे डीलर कैसे हैं, बीज कैसा मिलेगा इसका, फिर इसको बेचने में भी मदद चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं, हम आपके लिए बिल्कुल इसमें मदद करेंगे अगली आने वाली वीडियोस में। और मार्केट में भी एक बार ट्राई कीजिए ये कितने दामों में बिक रहा है, कहाँ कहाँ हम आपको इसको सेल कर सकते हैं। यदि आपको लगता है कि आसानी से इसको हम बेच सकते हैं मार्केट के अंदर या ऑनलाइन ऑफलाइन आपको मार्केट नज़र आ रहा है, तो आप बिल्कुल इसकी खेती करिए। ये खेती आपके लिए प्रॉफिटेबल बिजनेस आइडिया है। और यदि आपको इस बारे में कोई भी आइडिया नहीं है, कोई जानकारी नहीं है, तो बिल्कुल इस काम में हाथ मत डालिएगा, क्योंकि आपको इसमें फ़ायदा कम नुकसान ज़्यादा होने के चांसेस हैं। क्योंकि कोई भी फसल या खेती कर रहे हैं जब तक उसकी पूर्ण रूप से जानकारी नहीं है खरीदने से लेकर बेचने तक, तो उसमें हाथ पैर नहीं डालना है आपके लिए, अन्यथा नुकसान हो सकता है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाई तक शेयर कीजिए ताकि भाई भी अपने लिए कुछ अच्छी जानकारी प्राप्त कर सके। आपके जो भी सवाल है, जवाब है, कमेंट करिए, हम उसके नेक्स्ट वीडियो में जवाब जरूर देंगे। और पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिए smart business plus YouTube channel को और प्रेस कीजिए बेल आइकन को ताकि मिल सके ऐसी इन्फॉर्मेटिव जानकारी नेक्स्ट वीडियो में। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।